आकास भूमी न्यूज राश्टिय समाचार पत्रव वेब न्यूज चैनल निडर पत्रकारिता की एक अनोखी छलक पर कांग्रेस के भदोही जिला उपाध्यक्ष राजेस दूबे ने कहा कि जिस उद्देश को लेकर जनपत की स्थापना हुई थी जनपत के जिम्मेदार उस उद्देश से भटक चुके हैं किसी भी देश प्रदेश या जिली की पहचान उसकी चिकित्सा व्यवस्था सिक्षा व्यवस्था वर राजस्व से होती है दुरभाग यह है कि आज हमारे जनपत की चिकित्सा व्यवस्था घुटनों पर चलने को मजबूर है चिकिस्था व्यवस्था के नाम पर हमारा जनपद रेफर जिला के नाम से जाना जाता है इसमें चौकने वाली बात नहीं है सच यही है कि यदि किसी की हालत हलकी सी भी क्रिटिकल होती है तो उसे तुरंत वारानसी रेफर कर दिया जाता है ऐसे में वारानसी आप प्रियागराज ले जाते समय रास्ते में ही मरीज दम तोड़ देते हैं सिक्षा व्यवस्था के नाम पर जन्पद में केवल इमारते ही दिखाई देती हैं सिक्षा का मूल आधार सिक्षक होते हैं जिनकी जन्पद में ही नहीं बलकि पूरे प्रदेश में भारी कमी है। अब बात अगर कालीन की करें तो उसके भी निर्यात में काफी कमी आई है। लोगों को सही मामले होते हुए भी आफिजों के चक्कर लगाने पड़ते हैं फिर भी न्याय नहीं मिल पाता, क्या इसी उद्देश को लेकर जनपत की स्थापना की गई थी प्रदेश में चाहे भाचपा, बसपा या फिर सपा की सरकार रही हो सभी ने जनता का किवल दोहन किया है चिकित्सा व्यवस्ता के नाम पर इन सभी सरकारों ने प्राइवेट हॉस्पीटल को माला माल किया है गलती से भी यदि कोई मरीज ऐसे हॉस्पीटलों में इलाज के लिए चला जाता है तो फिर उसकी जो कुछ बची हुई सुन्ड साका है वह भी खत्म हो जाती है अर्थात बीमार होने के साथ साथ वह आर्थिक रूप से भी कमजोर हो जाता है आईए उक्त आउसर पर राजेश दुबे ने और क्या कहा आपको सुनवाते हैं लेकिन उसके पहले जिला बनाओ समित गठी तुई और एक लंबे अंतराल तक संघर्ज करने के बाद या अवसर मिला कि हमको जन्पत नियाम से अदूरी जन्पत बना इस नए जन्पत को बनाने के पीछे मकसद केवन मुक्चाला स्थापित करना नहीं था हमारे जिला बनाओ कमेटी के पुनोधार है विकास पुरुष पंडित स्याम धर मिस्रा जी और उनके साथ हम लोग भी छात जीवन में जिला बनाओ कमेटी के साथ मुले आज भी पंडित केशव किपाल पंडे जी है तमाम साथी लोग हैं हमारे पार्टी के भी कई तमाम नेतागण हैं जिन्होंने जिला बनाओ आंदोलन में बड़ा बढ़ चड़ के हिस्सा लिया तमाम साथी तमाम हमारे बुजरगवान आज हमारे बीच में नहीं है लेकिन जिला बनाओ कमेटी का जो जिला बनाने का अधेश था जब हम लोग आपस में बैठते थे और अधिकारियों के साथ प्रदेश सरकार के साथ यहां तक की जब आधरणिक राजी गौाधी जी इस देश के प्रदान मंत्री थे उनसे भी जब भदोही जिला बनाओ कमेटी के लोग मिले तो जिला यह क्यों बने उसके पीछे हम लोगों की जो सोच थी वो यह थी कि हमारे जनपत को उस समय सरवाधिक राजस कार्पेट एक्सपोर्ट के माधम से मिलते थे और वह हमारे उत्तर प्रदेश में के रेबुनू एउरेज में सरवाधिक था हमारे जनपत त जलाने के लिए सबसे पहले राजसू की जरूरत होती है उसके ऐस्बाद उस राजसू के माध्यम से जनपत में विकास का जो आयाम हो आम जन जीवन तक जो एक विकसित सोच होती है उस सोच के साथ जन्पत वदोही नया बने और विकास सभी लोगों तक कैसे पहुंचे इस सोच के साथ इस जन्पत की स्थापना की मांग हम लोगों ने किया और जो कालांतर में चल करके 30 जून 1994 को आधानीम दलगत भावना से उपर उठ करके हम आधानीम मुलायम सिंग जी के सुक्र गुजार है कि जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने हम लोगों की मांग को दलगत भावना से उपर उठ करके स्विकार किया और इस जन्पत को जन्पत का दर्जा दे करके स्थापिक दे अब जिस सोच के साथ यह जीला बना आज आप लो जन्पत में एक अदद जिला अस्पताल नहीं है किसी भी मानवी मुल्यांकन के लिए किसी भी देश की आर्थिक सामाजिक राजनेतिक उन्नेयम की जो प्रिष्टभूम होती है वो दो आयामों को निर्वर करती है पहला होती है कि उसके जन्पत की स्वास्त की क्या जन्पत भदोही के जीतने भी सरकारी सेक्टर के स्वास्त केंद्र है वो केवल रेफर सेंटर बन करके रह गया है किसी को क्रिटिकल बिमारी हमारे जन्पत के किसी भी व्यक्ति को अगर क्रिटिकल बिमारी हो जाती है कभी कभी आयसी भी सितियान पढ़ती है कि बाट के लिए अगर रेफर होते हैं वाराणशी के लिए रेफर होते हैं तो नहीं पहुच पाते हैं और उनका जो एपने जीवन से हाथ दो बैठते हैं दूसरी स्थितिय है कि जो प्राइबेट सेक्टर में इस जन्पद में हाजपिटरों को पोसित कर रही है चाहे यह तो 94 में जब से ये जन्पत बना इस जन्पत में या तो सपा की सरकार रही इस प्रदेश में या तो भाजपा की सरकार रही और या तो भहुचल समाज लोग इलाज कराने पहुंचते हैं तो उनके उनकी जो आर्थिक सोड साखा होती है वो भी समझट हो जाती है तो एक तरफ तो वो जो है बिमारी से जहते हैं दूसरी तरफ आर्थिक बिमारी भी उनके उपर लग जाती है। अब रहासवाल सिच्छा के मामले में आप देखेंगे तो आज की जबाने में वो जबाना गया राजीव ग्राधी जी ने दसम सूची में जब इस देश में सिच्छा को डागा था तभी गाउं गाउं में एक अवियान चला करके भारत सरकार ने और जो भी हमारे प्रदेश क की सरकारे रही उन सरकारों ने इस प्रदेश में और खासतर से भदोही जन्पद में गाउं गाउं में प्राइमरी सेक्टर में विद्याले चालू हो गए प्रात्मिक विद्याले वह अलग बात है कि यह तीनों सरकारे जो हैं यह तीनों सरकारे प्रात्मिक विद्याले तो जो ब्यवस्था प्रदेश सर्कार को करनी थी सिच्छक की ब्यवस्था, सिच्छकों की नीजेक सरकार को करना लिए और उसका जो है आज जो अनुपात है सिच्छा का प्रात्मिक सिच्छा की व्यवस्था जन्पत्वदोही में द्वस्थ है दूसरी स्थिति यह है कि जो भी चाहे वो गोवर्मेंट एड़ेट कालेज राज हमारी बसपा की सरकार्थी हमारे ही प्रदेश के यह आदरनी रंगनात मिस्रा जी बड़े ही काबिल मंत्री रहे लेकिन उन्होंन में राज की विद्याले तो खुक फोल दे लेकिन किसी भी विद्याले में पत्स्रीजन नहीं हो पाए इसलिए विद्याले और बिल्डिंग को बन गई लेकिन उसमें जो है सिच्छकों का अभाव है आज सिच्छक नहीं है और हम उस प्राचीन भारत के अनुयाई हैं जहा सिच्छा की विवस्था भून के अधीन और संसाधन के अधिन नहीं रही सिच्छा विवस्था सदय योग गुरुजनों पर आस्रित रही तो योग सिच्छकों का उत्तर प्रदेश में भाव है तीसरी बात आज आधुनिक सिच्छा और ब्यावसाइक सिच्छा की बात ब्यावसाइक सिच्छा के छेत्र में हमारे जन्पद भदोही में कोई योगदान नहीं है, कोई ब्योस्ता नहीं है, हमारे जन्पद भदोही में एक अदत इंजिनिरिंग कालेज नहीं है, किसी भी बच्चे को अगर अच्छी एंबिये की सिच्छा लेनी है, तो उसको पड़ेगा इंजीनियर की बनना है इंजीनिरिंग सिच्छा लेनी है तो बाहर जाना पड़ेगा पाल टेकनिक नहीं है इसके साथ साथ जो भी ब्यावसाइक आज ब्यावसाइक सिच्छा के माध्यम से ही लोगों को रोजगार मिल रहे हैं आज टेकनिकल सिच्छा के माध्यम 30.9994 से आज तक के सफर में हमारे जन्पत के किसी भी कोने से किसी भी कोने तक या मुख्यालय आने जाने तक या किसी भी तहसील के हेड़कौाटर पर आने जाने तक या जो जन्पत के 6 लाक हेड़कौाटर हैं उन पर आने जाने तक एक भी सरकारी सेक्टर में परिवहन कि यहां के लोग सुचार रूप से एक उचित किराया देख करके अपने इलाज के लिए अपने नयाय पाने के लिए अपनी भरियाद के लिए जन्पद मुख्यालेया और जगभ आ जासे कि तीसरी बात आप देखेंगे कि जिस तरह से विकास के नाम पर आपने हमको याद है कि जब विकास वहन बनाने के लिए बील्डिंग के लिए पैसा आ गया और विकास वहन कहां अस्थापित हो इस उत्तर प्रदेश के महामहिम राज्यपाल महोदै विकास वहन की अस्थापना करने के लिए जो वहां जो है संसारापूर म में अस्थापित है वहां आ रहे थे तो आदरणी पंडी स्यामधर मिस्तरा जी के नेत्रित में हम लोग वहां जाकर के बिरोध दर्ज कराए थे कि इस जन्पद में विकास का जो आयाम है वो विकास वहन से चलेगा और विकास वहन को जंता से जिस तरह से आप दूर कर दे रह की बातें नहीं मानी गी लेकिन आज क्या स्थिती है विकास भहन कोई भी विकास की बात करने आप सोच रखने वाला या विकास से बंचित फर्यादी वहां नहीं कुछ पा रहा है वो ग्यानपूर से या ग्यानपूर डिश्टिख एट क्वाटर से इतनी दूरी पर का साधन नहों तो कोई विव्यक्ति नहीं जा सकता और विकास के नाम पर सड़कों की बात देख लिए यह भारती जनता पार्टी हो चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे बहुजन समाज पार्टी की सरकार रही हो उसी सड़क को प्रमुग जी भी बना रहे हैं उसी सड़क को पी डवलूडी भी बना रही है उसी सड़क को जा करके आरियस भी बना रही है और विधायक और सांसद निधी से भी वही सड़क बन रही है यह जो है जनपत भदोही का दुरभाग है इसलिए हमारी यह मांग है हमारे बीच में आधानी पंडित के सव प्रिपाल पांडे महरा इहां बाहरियों का उपनिवेस बना के रखा उसका हूं विरोध करेंगे और जनपत भदोही के लोगों को ले करके जिस तरह से इस जनपत को स्थेपित करने में काम किया गया था हमारे पूरोजों ने या हमारे बनिशियों ने काम किया था उसी तरह से Beanook लेकर के इन्होंने जर्पत्भदोही के स्थापना कराया था उस सपने को साकार करने के लिए हम काम करेंगे यह हम आपसे करना चाहिए लाल बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करें तथा घंटी का बटन अवस्चे दबाएं ताकि सभी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे आप अपने आसपास होने वाली घंटनाओ की जानकारी हमें नीचे लिखे नमरों पर दे सकते हैं आप हमें इमेल भी कर सकते हैं